ये crispy French fries बनाने के लिए यहाँ मैंने लिए हैं चार बड़े आलू, जो कह सकते हैं पहाड़ी आलू कहलाए जाते हैं। और इन पहाड़ी आलू को छील के, पील करके जो ऊपर की स्किन होती है उसको मैंने निकाल के पानी में रख दिया है, जो ऊपर की स्किन काली ना पड़े। और अब इसको कट कर लेना होगा फ्रेंच फ्राइज़ के लिए। ये देखिए मैंने इस तरीके से क्यों काट रहा हूँ, क्योंकि बेस चाहिए होगा हमें। और जो वेस्टेज हमने ये ऐसे इस तरीके से निकालेंगे वो भी वेस्टेज यूज़ नहीं करनी, उसको भी फ्रेंच फ्राइज़ हमें बना लेना है। देखिए इसको अब सीधा डाल देना है पानी में, जो काले ना पड़े अपने आलू। और देखिए बिल्कुल बेस आराम से रखा जा रहा है, नहीं तो ये हमारे आलू टेढ़े मेढ़े उधर उधर घूमते थे, तो इसलिए बेस बन जाता है नीचे से काटने से। और जितना आपको मोटा फ्रेंच फ्राइज चाहिए उसी हिसाब से आप काट लेना। ये देखिए कितने मैंने यहाँ करीबन चार लेयर में काटा है। और देखिए कितना मोटा आपको फ्रेंच फ्राइज चाहिए उस हिसाब से आप काट सकते हैं, बट ज़्यादा मोटा भी मत रखिएगा जो फ्राई होके क्रिस्पी होने में टाइम लगे, और इतना पतला भी मत कीजिएगा जो ज़्यादा जल्दी फ्राई हो जाए। एक साइज़ का ही रख, रखना होगा फ्रेंच फ्राइज़ को। ये देखिए फ्रेंच फ्राइज़ इस तरीके से कटेंगे। और ये देखिए अब फिर प्रॉपर देख लीजिए एक बार कितने साइज़ में काटने होते हैं, उसी साइज़ में ही आप काट लीजिएगा घर में। और जो रेस्टोरेंट्स में आप जाके फ्रेंच फ्राइज़ खाते हैं वो आप घर में ही बना सकते हो, इतने ज़्यादा crispy french fries हैं। और इन फ्रेंच फ्राइज़ को मैंने काट के पानी में रख दिया है, जो ऊपर की स्किन काली ना पड़े। ये देखिए कितना ज़्यादा जो इसका जो पानी है वो कितना डस्टी हो गया है, गंदा हो गया है। अब इसको मैं ट्रांसफ़र कर दूंगा एक साफ़ पानी में जो हमारे फ्रेंच फ्राइज़ है। और इन फ्रेंच फ्राइज़ को ट्रांसफ़र कर देना होगा इसे इस तरीके से साफ़ पानी में। करीबन करीबन दो बार काफ़ी है। लोग बोलते हैं तीन बार करो, चार बार करो, बट दो बार इनफ होता है। और एक यहाँ मैंने एक बड़ा, बहुत बड़ा बर्तन लिया है, पतीला कह सकते हैं। और इसमें जो हमारे फ्रेंच फ्राइज़ मैंने काट के पानी में रखे थे वही पानी के साथ आप इसमें डाल दीजिएगा। और ऊपर से पानी डालना होगा, जी हाँ पानी भी डालना होगा, जो अच्छे से आपके जो फ्रेंच फ्राइज़ है डूब जाए, क्योंकि हमें अब इस फ्रेंच फ्राइज़ को बॉईल करना है। करीबन करीबन देखिए कितना बड़ा पतीला है, इस पतीले में मैंने करीबन आधा पतीला डाल दिया है। और एक चम्मच इसमें नमक भी डालना है, वन टीस्पून काफ़ी है। और डाल के अच्छी तरह से मिक्स कीजिएगा। देखिए मैंने इसमें मिक्स किया तो अच्छे से फ्रेंच फ्राइज़ पूरे घूम रहे हैं पानी के अंदर। और गैस फ्लेम को स्टार्ट कर दीजिए, ऑन कर दीजिए। और गैस फ्लेम को ऑन करने के बाद आपको करीबन 10 से 15 मिनट पकाना होगा। और पकाने के बाद फटाफट से स्टेन कर देना होगा इस तरह की एक छन्नी में।
और छन्नी में फिर उसके बाद जो ऊपर से पानी होता है टैप का, टंकी का जो पानी होता है, टैप वाटर स्टार्ट कर दीजिएगा और अच्छे से इसको ठंडा होने के लिए रख दीजिएगा। कूल डाउन हो जाए ये। अब बिल्कुल हमारा जो फ्रेंच फ्राइज़ है कूल डाउन हो चुके हैं। नाइफ से बहुत बढ़िया तरीके से कट रहा है, बट जो फिंगर से आप प्रेस करेंगे तो फिंगर से थोड़ा सा आ, कह सकते हैं थोड़ा सा हार्ड लगेगा फ्रेंच फ्राइज़। तो मतलब समझ जाइएगा 50% हमारा पक चुका है फ्रेंच फ्राइज़ बहुत बढ़िया तरीके से। अब मैंने एक इस तरीके से कि था, थाली में निकाल लीजिए, इस तरह की ऐसे कि कोई ट्रे में निकाल लीजिए इस तरह। और फिर उसके बाद ऊपर से डालना होगा कॉर्न फ्लोर। जी हाँ, कॉर्न फ्लोर मैं ऊपर से डाल रहा हूँ। करीबन अभी तो मैं दो चम्मच डाल रहा हूँ, उसके बाद भी मैं थोड़ा बहुत इसमें ऐड करूँगा क्योंकि अच्छे तरीके से कोट होना चाहिए हमारे जो कॉर्नफ्लोर है हर एक फ्रेंच फ्राइज़ के ऊपर। और ज़्यादा ठंडा ना होने दें, थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का लूम कूल वार्म होना चाहिए, हल्का हल्का वार्म होना चाहिए फ्रेंच फ्राइज़, क्योंकि जब वार्म होगा तो उसकी जो हीट से जो हमारे कॉर्नफ्लोर है अच्छे तरीके से इस पर कोट हो जाएंगे और आ, बिल्कुल जब आप फ्राई करेंगे तो इसमें जो ऑयल ख़राब नहीं होगा और बहुत बढ़िया तरीके से हमारे फ्रेंच फ्राइज़ फ्राई हो पाएंगे। देखिए थोड़ा सा इसमें मैंने डाल के देखा तो जो हमारा ऑयल है, ऑयल है बिल्कुल इक्वल बहुत ही बढ़िया तरीके से हॉट हो चुका है, गर्म हो चुका है फ्रेंच फ्राइज़ डालने के लिए। और इसमें अपने फ्रेंच फ्राइज़ डाल दीजिएगा। थोड़ा सा लेडल अपने चम्मच के ऊपर रख के डालिएगा क्योंकि ऑयल का मैटर है, इसमें थोड़ा सा केयरफुल होके फ्राई कीजिएगा और धीरे धीरे अपने फ्रेंच फ्राइज़ को हिलाते हुए फ्राई कीजिएगा। और अच्छे तरीके से अपने फ्रेंच फ्राइज़ फ्राई होने के बाद इसको निकाल लीजिए। ये देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी निकल के आएंगे फ्रेंच फ्राइज़। अब आप इसमें देखिए साउंड इसका देख लीजिए कितना ज़्यादा क्रंची, जो अब इसमें देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी है, जो इसमें क्रंच इस बाउल के अंदर आवाज़ आ रही होगी, इसमें कितने ज़्यादा क्रिस्पी हैं जो हमारे बाउल के अंदर आवाज़ आ रही होगी क्रिस्पीनेस फ्रेंच फ्राइज़ की। और ऊपर से हल्का सा पिंच ऑफ सॉल्ट, नमक डाल दीजिएगा, जो एक सॉल्टी फ्रेंच फ्राइज़ आप रेस्टोरेंट्स में या किसी भी होटल्स में जाते हैं तो खाते हैं, वो बहुत बड़ी तरीके से फ्रेंच फ्राइज़ होगा। और चलिए फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।